हेलो एवरीवन, आज बनाएंगे हम ब्रेड cheese roll जो बहुत ही आसानी से बन जाता है और खाने में बहुत ही टेस्टी, यमी, सो डिलीशियस लगता है। तो आप इसे ज़रूर बना के देखिएगा, आपको बहुत पसंद आएगी। मैं दो तरीके से बनाऊंगी और दोनों तरीके से ही बहुत ही टेस्टी लगेगी, क्योंकि जो ऑयल फ्री खाना चाहते हैं उसके लिए मैं ऑयल फ्री बनाऊंगी और एक मैं तल के बनाऊंगी। तो यहाँ पर सबसे पहले मैं bread के किनारे को काट इसलिए रही हूँ क्योंकि हमें ब्रेड क्रम्स बनाने हैं। तो आप चाहे तो bread को ही डायरेक्ट डाल सकते हैं। मैं किनारे को काट रही हूँ क्योंकि हमें ब्रेड cheese roll के लिए bread के किनारे को काटना ही था, इसलिए मैं इसे किनारे से कट कर ली हूँ। और ये देखिए, मैं थोड़ा सा पीसी ना तो ये अच्छे से इसका क्रम्स निकल गया। अब देखिए यहाँ पर cheese रखी हूँ मैं, क्योंकि cheese के Slices ही इसमें यूज़ करेंगे। अब यहाँ पर मैं दो चम्मच मैदा और दो चम्मच कॉर्न फ्लोर और एक टीस्पून है नमक, सबको मिला के हम एक स्लरी बनाएंगे। देखिए इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के हम घोल बनाएंगे। तो सबसे पहले हम इसे अच्छे से मिलाएंगे, तभी इसमें अच्छे से स्मूथ इसका बैटर तैयार होगा। तो ये देखिए एकदम पतला भी नहीं करना है और ज़्यादा गाढ़ा भी नहीं, मतलब मीडियम में हमें इसे बनाना है। ये देखिए इस टाइप से, ये देखिए बहुत अच्छे से बन चुका है। अब इसे रख देते हैं हम और bread को देखिए ये हो चुका है। तो अब हम ले लेते हैं, ब्रेड क्रम्स भी तैयार है हमारा, स्लाइस भी तैयार है। तो चलिए शुरू करते हैं हम इसे बनाना। इसे बनाने के लिए हम सबसे पहले bread को अच्छे से बेल लेंगे। बेल इसलिए रहे हैं क्योंकि थोड़ा सा ये सॉफ्ट होगा तो मोड़ने में आसानी होगी। आप चाहे तो थोड़ा सा पानी भी डाल सकते हैं। यहाँ पर मैं cheese को के ऊपर Chilli Flakes डाल रही हूँ और पिज़्ज़ा सीजनिंग जो होता है ऑरिगेनो उसे डाल रही हूँ। और ये देखिए मैं अच्छे से इसे मोड़ लेती हूँ। ऐसे हमें सबको कर लेना है। उसके बाद हम ये जो बैटर बनाए थे इसमें हम इसमें अच्छे से इसे डुबा लेंगे। ये देखिए चारों तरफ से, और फिर इसमें हम ब्रेड क्रम्स लगाएंगे। ये देखिए सभी को हमें इसी तरीके से बनाना है इसमें। ये देखिए हो चुका है। अब हम इसे निकाल लेते हैं अच्छे से लगा के, और थोड़ा सा दबा लेंगे bread को, क्योंकि जब तेल में डालेंगे तो ये थोड़ा सा फैले ना। हाँ, सबसे पहले हम सेक के बना रहे हैं, उसके बाद हम तल के बनाएंगे। तो हम सेक के बना रहे हैं तो भी हम bread को थोड़ा सा हाथ से अच्छे से प्रेस कर लेंगे ताकि जो ब्रेड क्रम्स है वो आसानी से चिपक जाए इसके अंदर। तो ये देखिए ये हो चुका है। मैं सभी को इसी तरीके से बना लेती हूँ।
ये देखिए, बहुत अच्छे से बन चुका है ये। अब मैं लगा लेती हूँ तवे में Butter. तो मैं पहले सेक के बता रही हूँ आपको, जो ऑयल फ्री खाते हैं उनके लिए। ये देखिए, इसको आसानी से हम सेक के बना सकते हैं। सेकने में भी बहुत अच्छा लगता है और तल के बनाएंगे तो भी बहुत अच्छा लगता है। क्या है, हम इसे Butter में सेक रहे हैं। ये देखिए, थोड़ा सा Butter और डाल देती हूँ ताकि चारों तरफ से अच्छे से ये सिक जाए और इसे हम सुनहरा तक होने तक अच्छे से भून लेते हैं। ये देखिए, ये हमारा बन चुका है ब्रेड cheese roll. ये देखिए, बहुत ही टेस्टी। आप चाहे तो इस तरीके से भी बना सकते हैं। ये देखिए, मैं इसे तोड़ के भी दिखाती हूँ आपको। ये देखिए, कितना ज़्यादा टेस्टी लगा ये खाने में। तो आप लोग एक बार इस तरीके से भी बना के देखिएगा। ये देखिए, चलिए अब शुरू करते हैं हम। सेकंड तरीके से बता रही हूँ अब मैं कि आपको इस तरीके से भी बना सकते हैं। तो देखिए, यहाँ पर सबसे पहले मैं Bread को थोड़ा हल्का सा पानी में थोड़ा सा गीला कर ली ताकि अच्छे से मुड़ जाए। आप चाहे तो ऐसे भी इसे मोड़ सकते हैं। मैं आपको दूसरा तरीके से भी बता रही हूँ। तो यहाँ पर मैंने पिज़्ज़ा सीजनिंग डाला है, पेरी पेरी मसाला डाला है, Chilli Flakes डाला है। बस इतना ही मसाला डाला है क्योंकि नमक इसमें cheese में रहता ही है, इसीलिए नमक डालने की आवश्यकता नहीं है। मैं इसे अच्छे से मोड़ लूँगी और इसे मैं यहाँ पर मैं स्लरी जो बनाई थी उसमें डाल लेती हूँ पूरे। उसके बाद मैं इसमें ब्रेड क्रम्स में डाल के अच्छे से सब तरफ लगा लूँगी। ये देखिए, बच्चों को बहुत बेहद पसंद आती है ये। ये देखिए, अब मैं इसे तल देती हूँ। तलने से पहले हमें Bread को अच्छे से चारों तरफ से हाथ से दबा लेना है ताकि ये खुले ना तेल में। तेल में तलने का एक दिक्कत ये रहता है कि cheese बाहर ना जाए, ये रहता है, इसलिए अच्छे से हमें इसे दबा के डालना चाहिए तेल में। ये देखिए,
ये बन गया हमारा ब्रेड cheese roll. अच्छी लगी रेसिपी तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं हम अपनी एक नई रेसिपी में। Thank you so much everyone, bye.